नमस्कार दोस्तों, Shield Defence College के ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मैं I am the English faculty of here. आज हम बात करेंगे अंग्रेजी भाषा के बारे में। कहते हैं किसी भी चीज़ की जो शुरुआत होती है वो स्टार्ट होती है वो सच और हकीकत पर आधारित होनी चाहिए। इसीलिए हम बात करेंगे आज हम भाषा के बारे में। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि English is not a subject, it is a language. So हमारी जो अप्रोच होनी चाहिए is towards the language, not towards the subject. Now भाषा की बात करें तो हमारे देश में दो तरह की भाषाओं का प्रचलन है, यानी कि जो ओरिजिनल है इंग्लिश का वो दो तरह की भाषाओं से होता है। पहला क्या है, the first one is the USA one and the second one is the UK one. अब दोनों में डिफरेंस क्या है? यूएस क्या है, कई सारी जो भाषा के शब्द हैं वो यूएस से लिए गए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, जितनी भी पेरेंट कंपनियां हैं मोस्टली जो हमारे आसपास की इंग्लिश है, जैसे हम बात कर सकते हैं गूगल की, ठीक, गूगल हो गया, फेसबुक हो गया, मेटा हो गया, ट्विटर हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, ये जितनी भी कंपनियां हैं these are the parent company of the USA. यानी कि इसमें जो अंग्रेजी भाषा का प्रयोग हो रहा है वो कौन कर रहा है, वो यूएस वाली इंग्लिश है, वो यूएस वाली इंग्लिश है। प्रॉब्लम ये है कि जो यूएस वाली इंग्लिश है is the informal English, is the informal English. कहने का मतलब है ये वो इंग्लिश है जो एग्जाम में नहीं आएगी, और दूसरी वो इंग्लिश है जो यूके वाली है जो कि हमारे एग्जाम में आती है। क्योंकि आपको पता है कि ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर हुकूमत किया था, उन्होंने रूल्स बनाए थे हमारे लिए, इसीलिए जो ब्रिटिश वाली इंग्लिश है वहां से जो रूल्स निकलते हैं वही हमारे क्या हैं, वही हमारे ग्रामेटिकल टूल्स हैं, ग्रामेटिकल रूल्स हैं। ठीक है, तो दो भाषाएं हो गई हमारे पास इंग्लिश की। पहला है यूएसए वाली which is informal जो कि एग्जाम में नहीं आती, और दूसरी कौन सी है, यूके वाली जो कि क्या है, एग्जाम में आती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको इसे समझाने के लिए बताऊं तो आपको पता होगा, जैसे मैं लिखूं myself, myself Rohit, myself Rohit. अगर कोई भी बच्चा अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है ऐसे कि माई सेल्फ रोहित, तो सुनने में बिल्कुल सही लग रहा है, बट सुनने में सही लग रहा है यानी कहां से सुना आपने, सारी चीजें आपने आसपास से सुनी, यानी कि वो यूएस वाली इंग्लिश है, इसलिए जो सेंटेंस है वो क्या है, गलत है। और एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूं, जैसे मैंने कहा it is me, it is me, तो शायद ये भी सेंटेंस आपको सुनने में सही लग रहा होगा, लेकिन ये भी सेंटेंस क्या है, ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से this sentence is also wrong, क्योंकि सुनने से सही लग रहा है यानी कि आपने कहां सुना, आपने आसपास से सुना, गूगल, फेसबुक, ट्विटर, यहां से आपने सारी चीजें सुनी। ठीक, तो करेक्ट क्या होगा इसका, करेक्ट इसे मैं आपको बाद में बताऊंगा। फिर मैं आगे बात करता हूं, नेक्स्ट स्लाइड के बारे में। नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास क्या है, देखिए भाषा जो होती है वो कैसे प्रोड्यूस होती है। तो जो लैंग्वेज है, जो साउंड है, वो प्रोड्यूस होता है the vibration of this vocal cord. जब इस वोकल कॉर्ड का वाइब्रेशन होता है तब क्या होता है, तब साउंड प्रोड्यूस होता है। तो जो लैंग्वेज प्रोड्यूस होती है वो कैसे प्रोड्यूस होती है, साउंड से। नाउ इंग्लिश में बात किया जाए, अगर मैं आपसे एक बचपन का क्वेश्चन पूछूं जो आपने बचपन से पढ़ा हुआ है कि इंग्लिश में कितने अल्फ़ाबेट होते हैं, तो बहुत सारे लोगों का जवाब होगा कि इंग्लिश में 26 अल्फ़ाबेट होते हैं। पर वो जो जवाब है वो आपका गल-, जवाब गलत है। क्यों? इंग्लिश में 26 अल्फ़ाबेट नहीं होते हैं, इंग्लिश में 26 लेटर्स होते हैं, बट अल्फ़ाबेट कितने होते हैं, 1 होते हैं। अब कई लोगों को इसमें अचरज लगेगा, they will be amazed to know this thing that there are one alphabet in English. Yes, you are correct, there is only one alphabet in English. How? Let me correct you. Let's say आपको पता है कि शादी में फूलों की माला चढ़ती है, ठीक है, या भगवान पे फूलों की माला चढ़ती है। अब हमें एक माला बनानी है, हमें क्या बनानी है, एक माला। अब ये बताएं, क्या एक फूल से एक माला बन जाएगी? नहीं, एक फूल से एक माला नहीं बनेगी। क्या दो फूल से एक माला बन जाएगी? नहीं, दो से भी नहीं बनेगी। क्या हम 26 फूलों को एक साथ मिला दें तो कोई एक माला बन सकती है? यस सर, 26 फूलों को एक साथ मिलाने से एक माला बनेगी और उस माला का नाम क्या है, वर्णमाला। उस माला का नाम क्या है, वर्णमाला। यानी कि 26 फूल से बनी एक माला, माला कितनी बनी, एक। सो दिस इज वन वर्णमाला। इसी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, इसी को इंग्लिश में क्या कहते हैं हम लोग, अल्फाबेट। तो अल्फाबेट मतलब माला तो एक बनी ना, इसलिए इसमें एस नहीं ऐड करते। गॉट द पॉइंट? इंग्लिश में कितने अल्फाबेट होते हैं? इंग्लिश में वन अल्फाबेट होते हैं जो कि मिलते हैं किससे, 26 लेटर्स से। Now the alphabet is further divided into the vowel and the consonant. Clear? Vowel क्या है हमारे, ए ई आई ओ यू, ठीक, और कॉन्सोनेंट क्या है, जो बाकी की जो बचा हुआ पार्ट है is considered in the consonant. आगे बात करें, अब हम बात करते हैं वर्ड क्या होता है, शब्द क्या होता है। व्हेन हम क्या करते हैं, जब, जब कभी किसी शब्दों को, जो लेटर्स हैं, जब उनको एक मीनिंगफुल सेंटेंस में अरेंज करते हैं तब उससे वर्ड बनता है। जैसे मैं कहूं ई पी एन, क्या इसका कोई मतलब है? इसका कोई मतलब नहीं है। जब तक मैं इसको एक सिस्टमेटिकली वे पे अरेंज नहीं करूं तो उसका कोई भी मतलब नहीं रहता है। तो वर्ड क्या होता है, जब चीजों को हम सिस्टमेटिकली वे पे अरेंज करते हैं तो उससे क्या बनता है, वर्ड। अब आता है सबसे बड़ी बात कि सर हम ग्रामर पढ़े क्यों? कभी भी आपको टीचर कुछ भी पढ़ाए तो आपको पता होना चाहिए कि वो चीज़ हम पढ़े क्यों, उससे हमेशा पूछें ग्रामर हम क्यों पढ़ते हैं, ये हमें पता होना चाहिए। देखिए हमारी भाषा में क्या होता है, एक शब्द के कई सारे अर्थ हो सकते हैं। जैसे आपने एक मूवी देखी होगी, खिचड़ी मूवी, उस खिचड़ी मूवी में ये कौन है, ये बाबूजी हैं। अब बाबूजी प्रफुल्ल से क्या कह रहे हैं, प्रफुल्ल तू तो गधा है गधा। तो ये बताइए क्या प्रफुल्ल सच में गधा है? नहीं। यहां पर गधे का मतलब क्या आ रहा है, गधे का मतलब बेवकूफ आ रहा है। कहने का मतलब है अंग्रेजी भाषा में या किसी भाषा में एक शब्द के कई सारे अर्थ हो सकते हैं। उदाहरण के तौर पर और देखिए, यहां पर आपने पीके मूवी देखी होगी, पीके मूवी में वो क्या बोलता है, अच्छा। अब यहां पर क्या है, अच्छा अच्छा अच्छा, तो अच्छा के भी क्या है, कई सारे अर्थ हैं। इसीलिए एक शब्द के कई सारे कनोटेशन, कई सारे अर्थ हो सकते हैं। इन अर्थों को समझने के लिए हम क्या करते हैं, हम ग्रामर का प्रयोग करते हैं। तो आपको पता चल गया कि ग्रामर का प्रयोग हम करते क्यों हैं, क्योंकि एक शब्द के क्या हैं, एक शब्द के कई सारे अर्थ हो सकते हैं। जैसे आपने सुना होगा ग्रीक भाषा से ये शब्द लिया गया है। ग्रीक भाषा या जो रोमन भाषा होती है उसी से ये शब्द क्यों लिया जा, जाते हैं, क्योंकि उन भाषा में क्या होता है, एक शब्द की कनोटेशन एक ही होती है। तो जो कनोटेशन जो शब्द है इसका मीनिंग क्या होता है, कनोटेशन शब्द का मीनिंग क्या होता है कि उस अर्थ का आशय क्या है। ठीक, जैसे मैं बात करूं, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पर लिखा वाटर, वाटर, ठीक। अगर मैं पूछूं कि इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या है, तो आप बोलेंगे सर वाटर एक मटेरियल नाउन है। आप इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या बता देंगे मुझे, नाउन, ठीक, पार्ट ऑफ स्पीच नाउन बता देंगे। पर अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं वाटर बॉटल, अब इस कंडीशन में देखा जाए तो बॉटल हमारा क्या हो जाएगा, bottle will be our noun, और इस बॉटल के लिए ये क्या हो गया, वाटर, एडजेक्टिव। तो वही मैंने कहा कि एक शब्द के अलग-अलग जगह पे कई सारे अर्थ हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं क्या हो गया, टीचर हो गया। मैं घर जाऊंगा तो अपनी माँ का क्या हो गया, बेटा हो गया। अपने पिता का क्या हो गया, बेटा हो गया। अपनी बहन का क्या हो गया, भाई हो गया। किसी लड़के का क्या हो गया, दोस्त हो गया। तो मैं तो एक ही हूं, अलग-अलग जगह पर मेरी जो स्थितियां हैं, मेरे जो फंक्शंस हैं, वो क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। इसी को कहते हैं क्या, कनोटेशन। और इसी वजह से हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, इसी की वजह से हम ग्रामर पढ़ने जा रहे हैं। तो आगे साइड में मूव करते हैं। So talking about the language. So language is divided into the two parts. I divide the language into two parts. The first part is the grammatical part. Grammatical part mein you will study the noun parts of speech. So there are 8 parts of speech. Many people say there are 9 parts of speech. तो वो क्या करते हैं, they also include the articles, but you should know this thing, the articles are the part of adjective. मैं इसको आपको बताऊंगा कि कैसे वो होता है। So there are total 8 parts of speech. So I will cater this demand also, noun, pronoun, इनके बारे में बात करेंगे। And apart from that I will cater the vocab section. There are many teachers that don't cater this demand, वो इसको एड्रेस नहीं करते, इस पार्ट को एड्रेस नहीं करते, ठीक है। और हर चीज़ की, जैसे मैंने बताया, there is a proper approach of everything. हर चीज़ का क्या है, एक प्रॉपर अप्रोच होना चाहिए। ऐसा नहीं होता, बचपन से हमें पता है कि डिक्शनरी में क्या करते हैं, आप एक कॉपी लेते हैं और वहाँ पर 10 शब्द लिखते हैं और उसको याद करते हैं, फिर अगले दिन कॉपी लेते हैं, उसी में उसमें 10 शब्द और याद करते हैं, पर वो चीज़ याद नहीं होती। मेरा कहना, कहने का क्या मतलब है कि वोकैब को भी टैकल करने का एक तरीका होता है। कौन सा तरीका है, यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। पहला लिखा हुआ है रूट मेथड। रूट मेथड का मतलब क्या होता है कि अगर आपको किसी शब्द की रूट पता है, जड़ पता है, तो वहां से आप बहुत सारे शब्द बना सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि सब, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने कहा सब, एस यू बी सब, सब का मतलब होता है लो, तो आपको पता है एस आई सब इंस्पेक्टर, तो वो इंस्पेक्टर जो क्या है, वो पद, वो डेजिग्नेशन, वो पोस्ट जो इंस्पेक्टर से क्या है, लोअर है। जैसे मैंने कहा सबमरीन, सबमरीन। तो मराइन का मतलब क्या हो गया? मराइन का मतलब पानी, और सब मतलब नीचे, जो पानी के नीचे चलता है। कौन चलता है? पनडुब्बी। ठीक, तो कहने का मतलब है अगर आपको किसी भी शब्द का रूट पता है तो आप बहुत सारे वर्ड फाइंड आउट कर सकते हो। You can make a lot of words from here. Ladder system का मतलब क्या होता है? लैडर का मतलब होता है सीढ़ी। कैसे पता सीढ़ी होता है? लेट्स से मैं अगर यहां पर बात करूं, देखिए लैडर में क्या दिख रहा है आपको? दो डी दिख रहे हैं, एक ये डी और एक ये डी, और बीच में क्या लगा दिया हमने? बीच में एल लगा दिया, ये बन गई सीढ़ी। इसका मतलब क्या है? कई सारे वर्ड्स मैं आपको बताऊंगा और उन सारे वर्ड्स का मतलब क्या होता है? एक ही होता है। The third method is the mnemonic method. Now what is the meaning of mnemonic? Mnemonic का मतलब क्या होता है? इसमें जो एन होता है वो साइलेंट होता है। ठीक, निमोनिक का मतलब क्या होता है? मैं कैसे भी करके आपको वो शब्द समझा दूं। ठीक, and this is my best part. कहने का मतलब क्या है? For example I am writing here some words. For example P R A Y pray and P R E Y prey. Next bear, B E A R, B double E R, deer, dear, weak, weak. So मैंने कई सारे शब्द लिखे हैं। देखिए अगर आप मुझसे पढ़ रहे हैं तो एक बेनिफिट ये है कि अगर आपको ए से जेड तक इस ए बी सी डी आती है, it is more than enough to learn this language. Clear? For example जैसे मैंने बात किया पी आर ए वाई, अब ए फॉर क्या होता है? आपको पता है सर ए फॉर क्या होता है? ए फॉर एप्पल होता है। अब भगवान को हम क्या चढ़ाते हैं? एप्पल चढ़ाते हैं। तो इस P R A Y pray का मतलब क्या हो गया? प्रार्थना। P R E Y E for क्या होता है? एलिफेंट। कई सारे गंदे लोग होते हैं जो एलिफेंट का शिकार करते हैं, तो प्रे का मतलब क्या हो गया? शिकार करना। For example B E A R, पहले यह बता दें D E A R, D E A R, देखो आपका दोस्त, आपका दोस्त अगर बीमार है तो वो बीमार है, उससे क्या मतलब? अगर उसकी तबीयत भी खराब है तभी आप उसको कुछ मत खाने को दो, नहीं दोगे आप, आप उसके लिए बनाना तक नहीं लेके आओगे। लेकिन अगर आप किसी के लिए ए फॉर एप्पल लेके आ रहे हो तो इसका मतलब क्या है? वो आपके बहुत ही ज़्यादा प्रिय है। तो डी ई ए आर मतलब क्या हो गया? प्रिय। D R D E double R हिरन वाला हो गया। फिर बात करते हैं bear, B E A R, A for apple. आपने जिस जो आपका डियर है उसी के तो आप नखरे उठाओगे, तो इसको पढ़ते हैं, इसको बियर नहीं पढ़ते, इसको पढ़ते हैं बेयर। बेयर का मतलब क्या हो गया? बेयर का मतलब होता है क्या? सहना या वहन करना, नखरे उठाना। और वो बियर, वो चिल पार्टी वाली बियर हो गया, सोमरस बोलते हैं उसको। ठीक, तो कहने का मतलब है निमोनिक की सहायता से बहुत सारे वर्ड्स मैं आपको याद कराऊंगा। क्लियर? उसके बाद बात करते हैं tone of words. Tone of words क्या होता है? टोन ऑफ वर्ड्स मतलब क्या होता है कि कोई भी शब्द है उसको सुन के आपको पता चले कि उसका मीनिंग क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर बात करूं कि मेरी हैंडराइटिंग कैसी है, तो मेरी हैंडराइटिंग कैसी है, तो यहां पर दो तरह हो सकते हैं। एक मैं दो शब्द लिख रहा हूं, calligraphy and the second is the cacography. Clear? So I have written here two words. The first one is the calligraphy, second one is the cacography. मैं सिर्फ आपसे इतना पूछ रहा हूं कि ये बताइए, ये पहले शब्द को और दूसरे शब्द को सुनने के बाद किसमें आप कौन सा शब्द ऐसा है जिसमें जो आपको सॉफ्ट सॉफ्ट लग रहा है और कौन सा ऐसा शब्द है जो आपको हार्ड हार्ड लग रहा है। तो आप कहेंगे सर जो कैलीग्राफी है, कैली और कैको, पहला क्या है? कैली और कैको। तो जो कैली है वो थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट लग रहा है। क्या लग रहा है? सॉफ्ट सॉफ्ट लग रहा है, मतलब पॉजिटिव कनोटेशन है। और हार्ड हार्ड लग रहा है मतलब क्या है इसका? नेगेटिव कनोटेशन है। तो यानी कि क्या है, कैलीग्राफी मतलब होता है the person who has good handwriting, जिसकी क्या है, अच्छा लिखने की कला है। एंड कैकोग्राफी मतलब क्या हो गया, the person who has bad handwriting, जिसकी हैंड राइटिंग थोड़ी सी खराब है मेरी तरह, ठीक। तो ये हो गई। नेक्स्ट हम बात करें अगर ग्रामेटिकल पार्ट में, तो आपको कोई भी टीचर कुछ भी पढ़ाए, जैसे मैंने बताया आपको पता होना, जैसे मैंने बताया कि अगर मैं आपको ग्रामर पढ़ा रहा हूं तो what is the reason that I am teaching you grammar, क्योंकि एक शब्द के कई सारे क्या होते हैं, कनोटेशन होते हैं, hence I am teaching you the grammar part. Clear? So सबसे पहले अगर बात किया जाए नाउन के बारे में कि नाउन भाई हम पढ़े क्यों, टीचर से पूछा भाई नाउन हमें क्यों पढ़ना चाहिए, पता होना चाहिए आपको। तो नाउन क्या है, देखिए हमारे आसपास सारी चीज़ें हैं, अब हर एक चीज़ को हम एक नाम देना चाहते हैं, ठीक भाई सबको पता होना चाहिए, टेबल है, चेयर है, मोबाइल फोन है, कैमरा है, ठीक, इन सबको हमको नाम देना है। तो नाउन क्या है, noun is the naming word, noun is the naming word, यानी कि हर चीज़ का जो नाम होता है वो क्या होता है, नेमिंग वर्ड में आ जाता है। इसको अगर मैं डिफाइन करूं, हाउ आई विल डिफाइन, क्या कहूंगा मैं इसको, बचपन से एक डेफिनेशन नाउन की आप पढ़ते चले आ रहे हैं क्या, noun is the that you study, noun is the name of a person, place, thing. PPT, noun is the name of a person, place, thing, ये तो पता ही है आपको। इसके अलावा और भी कई सारी चीजें होती हैं, just like the F A Q S, F A Q S, feeling, action, quality और स्टेट्स, ये सारी भी क्या होती हैं, नाउन्स होती हैं। और उसके अलावा यूनिट्स जो होती हैं, यूनिट्स वो भी क्या आती हैं, नाउन में आती हैं। ये तो हम समझ गए बहुत अच्छे से कि नाउन ठीक है। अब हम बात करते हैं प्रोनाउन के बारे में। तो पता है प्रोनाउन की डेफिनेशन होती है, pronoun is the word that use in place of noun. कि भाई प्रोनाउन क्या है, प्रोनाउन वो सारी चीजें हैं कि जो नाउन की जगह पर यूज की जाती है। अब ये बताएं कि हम प्रोनाउन का इस्तेमाल कर क्यों रहे हैं, ठीक। सबसे पहले हमको पता है कि प्रोनाउन का इस्तेमाल करने के दो कारण होते हैं, आपको पता होना चाहिए। पहला कारण क्या है, पहला कारण प्रोनाउन का इस्तेमाल करने का है कि देखिए, पहला कारण क्या है, पहले केस में आपको पता नहीं है कि who is noun, you don't know who is noun, hence you are using the pronoun. You don't know who is noun and hence you are using the pronoun. Let's say there's someone at the gate. Now you will say who is at the gate. Now जो who है वो क्या है, किसी का नाम है, और पर आपको नाम पता ही नहीं क्योंकि गेट पे कौन है, hence you are saying who is at the gate. तो जो who है वो क्या है, हमारा प्रोनाउन है। तो जो पहला केस है, पहला केस कहता है कि हमें नाउन के बारे में कोई जानकारी नहीं है, we don't know the name of the noun and hence we are using the pronoun. Second case में क्या बोल रहा है, सेकंड केस में बोल रहा है कि हमें नाउन का नाम पता है, we know the name of the noun even though we are using the pronoun. In the first case we don't know the name of the noun. It's like किसी ने आपको कॉल किया, बोलो हु आर यू, तो मतलब आप पूछ रहे हो आप कौन है, क्योंकि आपको उसका नाम नहीं पता, hence you are using the word who, and who क्या है, हु इज द प्रोनाउन. दूसरे केस में आप क्या कर रहे हो, दूसरे केस में आपको नाउन का नाम पता है फिर भी आप प्रोनाउन यूज कर रहे हो। भाई ये कौन सा केस हो सकता है? Let's say the name of a father, everyone knows the name of his father, बिल्कुल सबको पता है अपने पिताजी का नाम, but even though you can not utter, what you can not do, you can not utter और you can not call your father by his name, ठीक, उनके नाम से नहीं पुकारोगे। लेट से किसी के पिताजी का नाम कालीचरण है तो आप वो नहीं कह सकते कालीचरण कहाँ जा रहे हो, ठीक। कहने का मतलब है कि आपको नाम पता है पिताजी का, इवन आप क्या बोल रहे हो, पिताजी आप कैसे बोल रहे हो, आप करके बात कर रहे हो, तो जो आप शब्द का इस्तेमाल आप कर रहे हो वो क्या है, वो एक प्रोनाउन है। तो यानी कि दूसरा केस क्या है, दूसरा केस ये है कि आपको क्या है, आपको नाउन का नाम पता तो है फिर भी आप नहीं यूज कर रहे हो ड्यू टू रिस्पेक्ट, ठीक। तो ये नाउन और प्रोनाउन के बारे में बात हो गया। एडजेक्टिव के अगर बारे में थोड़ा सा बात किया जाए तो एडजेक्टिव क्या है, देखिए एडजेक्टिव जो है, एडजेक्टिव पड़ोसी है। किसका पड़ोसी है, नाउन और प्रोनाउन का। लेट्स से किसी घर में शादी हो रही है, अगर किसी के घर में कोई शादी है तो ये बताइए क्या आप उस लड़के के जिसके घर में शादी है उससे डायरेक्टली जाके पूछेंगे कि भैया लड़का कैसा है? नहीं, आप क्या करते हैं, आप उसके अड़ोस पड़ोस वाले से पूछते हैं कि भैया लड़का कैसा है, कुछ खाता पीता तो नहीं है, हैं, ठीक है, स्वभाव में ठीक है, इस तरह से बातें आस पड़ोस वाले से पूछते हैं। कहने का मतलब है नाउन प्रोनाउन के बारे में अगर कोई जानकारी चाहिए आपको तो कौन बताएगा, वो एडजेक्टिव बताएगा। इसी को इंग्लिश में कहते हैं the adjective is the word that qualifies the noun and pronoun. Clear? जितना भी ग्रामर का पार्ट है I will tackle all the grammar part with the logic, ठीक है। I will totally avoid rote learning, rote learning, ठीक, I will totally avoid this thing. Rote learning को मैं क्या करूंगा, टोटली अवॉइड करूंगा। So this is the adjective part. Next is the adverb. देखिए एडवर्ब समझ लीजिए, एडवर्ब इज द आलू ऑफ इंग्लिश, एडवर्ब इज द आलू ऑफ इंग्लिश। देखिए तो थोड़ा मोटा भी लग रहा होगा, एडजेक्टिव के कंपैरिजन में एडवर्ब क्या लग रहा है, थोड़ा सा मोटा लग रहा है, ठीक। तो एडवर्ब इज द आलू ऑफ इंग्लिश। आलू का मतलब क्या है, आलू एक ऐसा आइटम है जिसको आप सब सब्जी में डाल सकते हो। आलू मटर बना लो, आलू पनीर बना लो, आलू छोला बना लो, आलू आजकल तो पनीर में पड़ जाता है, ठीक है, आलू बैगन कुछ भी बना सकते हैं। तो आलू एक ऐसा चीज़ है जिसको आप किसी भी उसमें डाल सकते हैं। उसी तरह एडवर्ब इज अ वर्ड जो क्या करता है, वो सबको क्वालिफाई करता है, सबके बारे में बताता है। किसके बारे में बताएगा भाई? देखिए नाउन प्रोनाउन के लिए we have the arrangement of the adjective, so for the adverb we have the arrangement of adjective, means adverb will qualify the, adverb will qualify the adjective, verb. Adverb अपने बारे में बताएगा। एडवर्ब कहता है भैया हम बहुत अच्छे आदमी हैं, हमसे हमारे बारे में पूछ लो। तो adverb will also qualify itself, plus qualify the verb, preposition, conjunction, interjection को क्वालिफाई नहीं करेगा, बिकॉज इंटरजेक्शंस आर द इमोशंस, और इमोशंस को भाई पहले से हम, हम लोग इतना इमोशन से भरे हुए हैं, तो इमोशन को क्वालिफाई नहीं करेगा। अपार्ट फ्रॉम दैट सब किसी को क्वालिफाई करेगा, इवन पूरे से एक सेंटेंस को भी क्वालिफाई करेगा, पूरे एक वाक्य को क्वालिफाई करेगा, ठीक। जैसे मैंने कहा कि एक मैं गाना बोल रहा हूं, तू जो हंस हंस के सनम मुझसे बात करती है, बस यही बात जमाने को खराब लगती है। तो कौन सी बात जमाने को खराब लगती है, उसका हंसना या बात करना? नहीं, जो पूरा सेंटेंस है, तू जो हंस हंस के सनम मुझसे बात करती है, बस यही बात। तो जो बस यही बात जो शब्द आया है वो एडवर्ब है, और वो एक पहले पूरा जो प्रेडिकेट आया है उसको क्या कर रहा है, वो उसको मॉडिफाई कर रहा है। क्लियर? फिर हम बात करते हैं वर्ब। वर्ब के बारे में अगर बात किया जाए, ठीक, तो वर्ब भी दो तरह की होती है। The first one is the your helping verb, the first one is your helping verb and second one is the main verb. अगर मैं एक सेंटेंस यहां पे लिखूं, now what is the meaning of helping verb? Helping verb की अगर बात किया जाए, so helping verb is also called as the auxiliary verb.
ऑक्सिलरी वर्ब और लिंकिंग वर्ब। अब भाई ये सब क्या है सर, इसका क्या मतलब हुआ? What is the meaning of the auxiliary verb and what is the meaning of the linking verb? Let's say I say Golu, Golu is cooking. Let's say the temperature of outside is 50 degree Celsius. 50 degree Celsius का टेम्परेचर है, even though at this much hot temperature Golu is cooking. ठीक, तो गोलू क्या हो गया हमारा सब्जेक्ट। मेन काम क्या है, किसी भी सेंटेंस का जो मेन काम होता है वो मेन वर्ब हो जाती है। तो मेन काम यहां पर क्या है, cooking. So this will be our main verb. Now ये क्या कर रहा है, इस क्या कर रहा है, इस इन दोनों को जोड़ रहा है। और जब भी कोई चीज किसी को जोड़ती है तो उसको क्या, क्या बोलते हैं, उसको लिंकिंग वर्ब या उसको लिंक करना बोलते हैं। तो इसीलिए हेल्पिंग वर्ब ये क्या कर रहा है, इस सिर्फ हेल्प कर रहा है। Helping verb is also called as the linking verb. Clear? Now why the helping verb is called as the auxiliary verb. Now आपने गाने बजाए होंगे कार में, घर में, कैसे भी गाने बजाए होंगे। गाना बजाने के लिए केबल का इस्तेमाल करते हैं and that cable is called the aux cable. That cable is called the aux cable. तो ऑक्स का मतलब ही क्या होता है, वो केबल आपको क्या कर रही है, that table, cable, cable is helping you, वो केबल आपको हेल्प कर रही है क्या करने में, गाना बजाने में। तो इसीलिए helping verb is also called the auxiliary verb, linking verb. Clear? और मेन वर्ब क्या हो गई, किसी भी सेंटेंस में कोई भी मेन काम हो रहा होगा उसको मेन वर्ब कहते हैं। या मेन वर्ब को कैसे पहचानेंगे, उसमें ईडी लगा होगा, आईएनजी लगा होगा, एसईआईएस लगा होगा, तो वो मेन वर्ब होगी। क्लियर? नेक्स्ट हम बात करते हैं preposition. Now what is a preposition? किसी प्री मतलब क्या होता है, पहले, भाई प्री का एग्जाम आपका पहले होगा, मेंस का एग्जाम आपका बाद में होगा, ठीक। तो प्री का मतलब क्या हो गया, पहला। किसी की पोजीशन बताने से पहले आप जिस चीज का इस्तेमाल करते हैं उसको हम प्रीपोजिशन कहते हैं। जैसे मैंने कहा इन टू द पॉकेट, तो पॉकेट क्या है, पॉकेट बाद में आया, ठीक। अब इन क्या होगा, पहले लगा देंगे इन टू द पॉकेट, ठीक। तो किसी की पोजीशन को डिटरमाइन करने के लिए, फॉर एग्जांपल आपने बोला you are going from Lucknow to Delhi, तो फ्रॉम और टू ये क्या है, फ्रॉम और टू, तो ये क्या है हमारा प्रीपोजिशन है। Next is the conjunction. Conjunction का मतलब क्या होता है, कंजंक्शन दो शब्दों से मिलकर बना है, कन और junction. Now what is the meaning of junction? Junction का मतलब क्या होता है, जंक्शन का मतलब होता है दो चीजों का जुड़ाव। जब हम दो चीजों को जोड़ते हैं, ठीक, तो उसे हम कहते हैं जंक्शन। हमेशा ध्यान रखिए, इंग्लिश भाषा में, अंग्रेजी भाषा में हमेशा जब भी कंपैरिजन होता है दो समान चीजों का होता है। जब भी दो चीजें जोड़ी जाती हैं वो हमेशा दो समान चीजें जोड़ी जाती हैं। We can not ever add any opposite thing. Okay, so we will always add only the two equal things. For example, let's say I talk about now here I'm shooting this video in Lucknow. So this is the Lucknow. Okay, so Lucknow is the metropolitan city. There is also metropolitan city nearby this Lucknow is Kanpur. So Kanpur is also metropolitan city. Now let's say this is Lucknow and this is Kanpur. In between there is a city. In between there is a district, and that district known as the Unnao. Now what is the name of the railway station of the Unnao? Is Unnao Junction. What they called as the Junction. Now please pay attention, why Unnao Junction is called Unnao Junction? Because the Unnao is adding, वो क्या कर रहा है? ऐड कर रहा है दो इक्वल चीजों को। कौन सी दो इक्वल चीजें हैं? कानपुर और Lucknow, and both are the metropolitan cities. So what I am trying to say is कि हर शब्द के एक पीछे का एक मतलब होता है। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर मैं एक और एग्जांपल, बहुत अच्छा एग्जांपल अगर आपको दूं, let's say this is Delhi, let's say this is Delhi and this is UP. Clear? Now Delhi border में एक स्टेशन है, ठीक, and the station name is Anand Vihar Terminal. What is the name of the station? Anand Vihar Terminal. Now why the Anand Vihar is known as the terminal? What? Because terminal का मतलब क्या होता है? Last point. You must have witnessed this thing. Physics में there are terminal point. Let's say this is the pen. तो ये पेन के क्या है? These, these are the terminal point of the pen. तो टर्मिनल का मतलब क्या होता है? टर्मिनल का मतलब होता है लास्ट, और ये दिल्ली के बिल्कुल लास्ट में है, ठीक। So this will be my approach regarding the grammar part and this will be my approach regarding the vocab part. So grammar को मैं टैकल करूंगा विद ऑल लॉजिक। मैं आपको बिल्कुल अवॉइड करूंगा रट्टाफिकेशन विधि। हम यहां पर टैकल करेंगे with all logic, with all logic. Just like in the mathematics we have the mathematical tools, just like in the mathematics we have the mathematical tools, so here we going to have the G tools. G tools मतलब क्या हो गया? Grammatical tools. I will teach you all the grammatical tools with whom you going to tackle the this grammar part. And for the vocab part we have our own understanding. Take the root word, the ladder system, the mnemonic and the tone of words. Under these section, इस सेक्शन के अंतर्गत मैं आपको रूट वर्ड और बाकी बहुत सारे आपको वोकैब पूरी कवर कराऊंगा। क्लियर? सो ग्रामर हम कवर करेंगे with lot of logic and we will cover this vocab section with lot of mnemonics, with lot of ladder system. और इसके बाद हम क्या करेंगे? इसके बाद हम शीट्स भी करेंगे and in that sheet we will cover the practice section will be there और holistic approach. What, what will be my teaching approach? मेरा जो टीचिंग का मेथड होगा, my teaching method will be holistic approach. This is my teaching method, holistic approach. Holistic approach का मतलब क्या होता है? समग्र रूप से जो अप्रोच को हम टैकल करते हैं, that is the holistic approach. यानी कि मैं इसमें Hindi, English, Bhojpuri, French, whatever language I can use, I will use that language. ठीक? So thank you for the day. I will meet you in the next video and till then take care, goodbye, thank you, जय हिंद।